ये वीडियो बहुत ज़्यादा पारिवारिक है, इसे घर के सभी सदस्य देख सकते हैं पर अलग अलग बैठ के। तो अगर अभी तक आपने अपना हेडफोन नहीं पहना है तो भाई हेडफोन लगा लो, क्योंकि माँ की चप्पल कभी भी आके सर पर लग सकती है। और भाई लोग आ गए मेरी न्यू वीडियो पे, सो मैं आ गया।
चला जा भोसड़ी के।
तो आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं उस टॉपिक के बारे में आपको थंबनेल से पता तो चल ही गया होगा। तो let's get started. लड़कियों से ज्यादा चूतिया तो आजकल porn इंडस्ट्री वालों ने काट रखा है, वो कुछ भी दिखाते हैं, कुछ भी। जैसे वहां खड़े हैं पापा और यहाँ चल रहा है और उसका बाप पलटा ही नहीं, मतलब चालीस मिनट से ऊपर हो गए, बट उसका बाप अपनी पड़ोस वाली सेटिंग से बात करने में इतना व्यस्त था कि उसने पीछे मुड़ के एक बार भी नहीं देखा।
ये क्या हो रहा है इधर?
इससे ज़्यादा गुस्सा तो मुझे एक दूसरी वीडियो देख के आया, नहीं मतलब जब वो वीडियो चली तो मेरी खुद की गांड फट गई, क्योंकि उस वीडियो में दिखाया है कि लड़की अपने लिए खाना ऑर्डर करती है और ऑर्डर आने के बाद पता चलता है कि लड़की के पास तो देने के लिए पैसे ही नहीं है। तो फिर क्या होता है, मेरे पास पैसे ही नहीं थे तो तूने ऑर्डर ही क्यों किया? तो आइए इनमें दिखने वाली कुछ मिस्टेक्स की बात करते हैं। तो जो सबसे पहली मिस्टेक मुझे इन वीडियोस में हमेशा दिखती है वो है, जी हाँ, स्टोरी राइटिंग। क्योंकि ये स्टोरी राइटिंग पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, ये ध्यान देते हैं सिर्फ काल कोठरी खोलने के नए नए तरीके ढूंढने में। अब काल कोठरी का मतलब तो भोसड़ी के बॉस उनको सब समझ आ रहा है।
समझ रहे हो?
बहुत तेज हो रहा है।
एक सेकंड, चिंटू चूतिया तू मेरे घर में क्या कर रहा है? मेरे घर से बाहर निकल। सॉरी भाई लोग, ऑफ टॉपिक चला गया था। तो मैं कह रहा था कि वो अपनी स्टोरी पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते हैं, वो कुछ भी दिखा देते हैं, कुछ भी। जैसे कि होमवर्क नहीं करो तो, अगर ऑफिस लेट पहुंचो तो, अगर नौकर ने कपड़े गंदे कर दिए तो, और तो और अगर होटल का खाना पसंद नहीं आए तो खाना बनाने वाले के साथ। अरे यार, खाना पसंद नहीं आने पर कौन करता है? अब जो दूसरा पॉइंट मैंने ऐसे वीडियो से नोटिस किया है वो है, जी हाँ, फॉरेन वीडियोस। अब इन्होंने भी कम चूतिया नहीं बनाया है पब्लिक को। अब उनकी वीडियोस में दिखाए जाने वाले ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का मतलब नहीं समझे तो ऑब्जेक्ट का मतलब होता है मतलब सही में उनकी वीडियोस में दिखाए जाने वाला ऑब्जेक्ट का साइज कुछ ऐसा होता है कि उसे देख के लोग खुद डिप्रेशन में आते हैं और सोचते हैं कि उनकी लाइफ कितनी बेकार चल रही है।
समझ रहे हो?
नहीं सच में जब मैंने ऐसी वीडियो देखी थी तब मैं खुद भी डिप्रेशन में आ गया था। मैंने सोचा मेरे जिम में इससे बड़ा करने की मशीन नहीं है, तभी साला मैं पीछे रह गया। तो ये बात करते हैं तीसरे ऐसे मिस्टेक की जो मैंने ऐसी वीडियोस पे गौर करी है, वो है जी हाँ, लोकेशन प्रीव्यू। क्योंकि अगर आपने थोड़ा वीडियो से ऊपर उठ के उनके घर की तरफ ध्यान दिया होगा तो आपको पता चलेगा कि उनके बंगलों में अटैच स्विमिंग पूल भी है। अब ये बात मुझे इसलिए गलत लगती है क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले तो उस लड़की के पास डिलीवरी बॉय को देने के लिए पैसे भी नहीं थे।
ये बहन चो सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं मादर।
और जो एक और पॉइंट मैं ऐसी वीडियोस में नोटिस करता हूँ वो होता है वो रूम, क्योंकि उस रूम को आप ध्यान से देखोगे तो इतना वाइट होता है, वाइट कर्टन, वाइट सोफा, सब कुछ वाइट एंड वाइट, मतलब इतनी सफेदी की चमकार, ऐसा लगता है जैसे आप एप्पल स्टोर में हो और जो लौंडा वो काम कर रहा है वो आपको अभी अभी अपनी गांड से आईफोन एक्स निकाल के देगा। और उनसे ज़्यादा चूतिए तो वो लोग होते हैं जो ऐसी वीडियोस देखते हैं। तो शेयर कर दो यार उस चूतिए से ये video. That's all for this video guys. इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। और जिन जिन ने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, भाई यार किस चीज़ का इंतजार कर रहे हो, सब्सक्राइब कर लो। और अगर इसका पार्ट टू चाहिए हो तो प्लीज़ कमेंट डाउन कर देना।
सोल्यूशन यहीं से आए।